प्रधान मंतरी नरींद्र मोदी ने राजसभा में राश्रुपती के अभी भाशर पर धन्यवाद प्रस्ताव की चर्चा का जवाब दिया प्यम मोदी ने रोजगार से लेकर महंगाई तक के मुद्दे पर अपनी बात रखी साथी विवक्ष के कई आरोपों के जवाब भी दिये कॉंग्रस पर निशाना साधते हुए परिवारवाद का प्यम ने मुद्दा भी उठाया प्यम मोदी ने संसंग में कहा कि अगर महत्मा गाधी की इच्छनुसार कॉंग्रस ना होती तो क्या होता प्यम मोदी ने कहा अगर कॉंग्रस ना होती तो लोकतंतर परिवारवाद से मुक्त होता अगर कॉंग्रस ना होती तो भारत विदेशी चस्पे के बजाए स्वधेशी संकल्पों के रास्ते पर चलता अगर कॉंग्रस ना होती तो देश पर इमर्जेंसी का कलंक ना होता तो कई निशान सादा और उन्होंने कहा कि दशकों तक करप्शन को संसगत ना बना कर रखा होता जातिवाद और छेतरवाद की खाई इतनी गहरी ना होती, अगर कॉंग्रस ना होती, तो सिखों का नरसंघार ना होता सालों साल पंजाब आतंक की आग में ना जलता, कश्मीर के पड़ितों को कश्मीर छोड़ने की नौबत ना आती बेटियों को तंदूर में जलने की घटनाएं न होती देश के सामान आदमी को मूल से विधाओ के लिए इतने साल इंतजार न करना पड़ता तो पियम मोदी ने कई मुद्दे उठाए जो कॉंग्रिस के काल में हुए कॉंग्रिस के समय में हुए और इन सभी को उठा के उन्होंने कहा कि अगर कॉंग्रिस ना होती तो क्या होता और इस खबर पर मैं सब्सक्राद बाचीत के लिए समद्द अब विभाशु जोड़ चुके हैं विभाशु जसरहा से आज पियम मोदी ने कॉंग्रिस को घेरा है इतनी बाते कहीं है क्या कहेंगे चुनावी ये समय है इसलिए कॉंग्रिस को घेरा जा रहा है या कोई और वज़ा है बात करें तो उत्तर प्रदेश समय तो पाच राजियों में विधान सब्सक्राद चुनाव है और इनी सब चीजों को देखते हैं प्रदाद मंत्री ने आज जो आज का अभिभाशन था जो आज प्रदाय राष्टपती के संभोधन के बाद जो उन्हें धन निवाद प्रस्ताय दिया उसका जवाब देते हैं प्रदी में रोजगार से लेकर महंगाई के मुद्धों पर बात रखी साथी अगर देखें तो विपक्स पे अखासकर कॉंग्रेस ना उन्हें जम करने साना सादा और बताया कि तो परिवाद का मुद्धा ने उठाए जाता और 7 PM में संसर में यह दि आम महात्मगादी की неп Anda Revolution तो क्या होता? वहीं आपको बताना चाहेंगे कि उन्हें नें बताया कि Congress ना थितू लोक्तंत्स हमें कि ब्रवासा है वह उस्सें मुणड होता साथी साथ अगर कॉंगरिस ना होती तो भारत विदेशी चस्पे के बजाए स्वदेशी संकल्पों के वास्ते पे चलता जी सिखाओ बहुत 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 शुक्रिया मासे जुड़ने के लिए इस कबर पर मासे समधाता विभाश्यों जुड़े थे तो कई चीज़ों को लेके आज प्रधान मंतरी ने कॉंगरिस को घेरा है कई सवाल उठाए है रुकरत अगली खबर की तरफ उत्रप्रदेश विधान सभा चिनाओ के लिए बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र जारी कर दिया है संकल्प पत्र जारी करने के दोरान ग्रीह मतरी अमिर्च शा, यूपी के सीम, योगिया अधितनाथ, डिप्रिसीम, केश्व प्रसाद मौर्य, केंद्रे मतरी, धर्मेन प्रधान और अनुराक ठाकुर भी मौजूद थे इस घोशना पत्र के सरिये बीजेपी ने दलीतों, अबैसी महिलाओ, युवाओं और किसानों के तमाम वादे किये हैं उत्तर प्रधेश, विधान सबचनाओ, 2022 से पहले प्रचार है, उसके आखरी दिन, मंगलवार को बीजेपी ने अपना घोशना पत्र जारी किया यानि जन कल्यान संकल्प पत्र जारी किया गया, बीजेपी ने तार केंद्रे ग्रहमात्रिया मिच्छा ने संकल्प पत्र जारी करते हुए तमाम लोक लुभावने वादे किये, साल में दो गैस सिलेंडर मुफ्त देने का वादा किया गया, तो कॉलेज जाने वाली हर छात विभाशू जुड़े हुए हैं विभाशू कई वादे और दावे किये जारे जिनावी समय है मैनिफेस्ट जारी कर दिया बीजेपी ने किस तरह से देखतें बीजेपी के एस संग कलप पत्र को जीत को लेकर भारती जनता पाशी में मंगलवार को इंद्रा गाजी पतिस्थान में आज घोश्रा पत्र अपना जारी किया इस दौरान उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आधितिनाज समेट जो जिक्ती सियम है केश्व परसाद मारी और दिनित सर्मा और चिनाफ अभारी धार्मे नित्रदान और शाप अभारी अनुराग ठाकुम के मौजूदगी में आज का मैनिफेस्टो जारी किया ग यू पि भाजपा के अध्यक्ष्य अपूरी निस्था के साथ उत्तर रहे घुया को पूरा किया है जो पिछली बार हमने वादे कि उसको पूरा किया लुए। आपको बताना चाहेंगे कि BJP में जो संकल्पत में वादे किया है उसमें साथ कल से अधिती महिलाओं के लिए जो सरकारी तरी रहन है उसमें मुफ्त उनके लिए सुगदा दी है साथी साथ 500 करों की लागत से किसी सिचाई यंत्र यूजना का भी सुगदा करने की बात की गई है आलू तमाटर प्याज के नियुन तम मुल देने के लिए एक हजार करों पर आवंटित करने की बात कही है अब अगर बात करें तो गरीब बेटियों की विवाह के लिए एक लाग की आर्थिक मदद की बात की गई है और जैसे समझवादी पार्टी और आमादी पार्टी के बिली फ्री और किसानों के लिए भी मुफ्त बिली का प्रवधान की बात कर रही थी विवान्शों युवाओं और किसानों का ध्यान रखा गया है तले तो ओबीसी और साथे पिछडे लोगों का भी ध्यान रखा गया है लेकिन कहीं न कहीं मुस्लिमों के लिए कुछ लुभावनेवादे नहीं है और इसके पीछे क्या बजाए बात करें तो भारती जनता पार्टी में अब तक 430 कि धान सब्सक्राइब अब तक कोई मुस्लमान उमिद्वार नहीं उतारा है और इसी के साथ अपने मैनिफेस्टों में उनके लिए कोई ऐसी योजना नहीं लाई है नहीं उनके इनके बोर्ड को इस तरह की योजनाओं क बताई है कि इनके लिए यह विशेस पैकेज या एता कुछ योजना लाएंगे देशे खाओं विभांशों जिस तरह से भी कुछ देर पहले ही सपा का भी मैनिफेस्टों जारी हो गया है क्या कहेंगे दोनों में से किसके मैनिफेस्टों में जादा लुभावनिवादे हैं आपको बता दे कि अगर पिछली बार की बात की जाए भाजपा की तो उसमेफा की तरह से बताए गया था कि हम 24 लाख रोजगार देंगें और वही भाजपा की तो अबसे बात बताए गया कि 4 लाख रोजगार हमने दिया है और वही आज समझवादी पार्टी में अपने आज एक घोसना पत्म में बताया है कि हम एक करूब बोजगार देंगे और महिलाओ को नौकरी में 33 पीसरी आरक्षर देने की बात कही है और वही किसानों को मिस्त गुफ्त बिजली और आपके पात साल में हेँ करूब भज़ों का वाधा किया है अपने के फटानों के उर्मकों के जो धुरूकतान civ common के अंदर देंको पैशे होते हैं उनके閥ाते में अधर का भ़ी समय कन सब्रून के विद्द गlortakермार था साथजारों जो जाफले देने की बात कि गई है समाजवादी पार्टी की तरफ से विभाशू इस बार फ्री वाली राजनीती जादा देखने को मिल रही है दिल्ली मॉडल सभी अपना रहे हैं बात करें स्कूटी देने की तो प्रियंका गादी हो या फिर समाजवादी पार्टी हो और अब बीजेपी भी फ्री में भी यही चीज देखने को मिल रही है चात्राओं के लिए कई चीजे देखने को मिल रही है तो क्या प्री की जो इस बार की टेकनिक है इस ये काम आएगी किसको जिता पाएगी ये फ्री वाली राजनीती जी सिखा अजर देखे तो ऐसे तमाम वीडियो सोचल मेडिया प वोटर को अपने तरफ फोलराइज करने की कोशिश कर रहा है और इसे साफ तोर पे हम देखें तो सरकार जो राज सरकारों है उनके ऊपर कर्ज लद्दा जाएगा और इंकम जो होगा वो इनी सब चीजों में चला जाएगा जिसे राज सरकार को काफी आगे दिक्कत देखने क कर्ज बढ़ता जाएगा तो क्या दावे के सिर्फ सत्ता में आने की एक रणीती है या फिर से पूरा भी किया जाएगा कुछ रणीती बनाई होगी या नहीं सर दलो ने जी अगर बात करें तो तो तमाम पार्टियां सत्ता में आई और वस्पा की तरब से कभी मैं में में सत्ता में बीजेपी आई उसने तमाम ऐसे और योजनाओं और चात और सिच्छा चिकुच्छा तमाम ऐसे वादे किये लेकिन जमीन पर धरातल से कितने उत्रे ये जनता जानती है और आप देख सकती है कि इस बार के कॉंग्रोस हो चाहे भाजपा हो उनकी तो तो तमाम ऐस देखने वाली बात होगी कि जो सरकार आती है वो कितना इसको पूरा कर पाती है और ये कहना अभी सही नहीं होगा कि पूरा करेगी ये तो सामने आएगा जी सिखांगर बहुत-बहुत शुक्रिया मासे जुड़ने के लिए तमाम जानकारी के लिए इस ख़़र पर मासे चिनाओ 2022 के लिए प्रचार करने लखनव पहुची यहां उन्होंने सपप्रमोक अखलेश यादव के साथ प्रेस कांफरेंस की जिसमें ममता ने अखलेश को भाई कहे कर संबोधित किया यहां ममता बिनेर जी ने बीजेपी पर जम कर हमला भोला उन्होंने कहा कि बीजेपी को भेज का टीमसी की प्रचार में मदद की थी प्रेस कांफरेंस को संबोधित करते हुए ममता ने वोट की अपील की और कहा कि एक जुट होकर सपा को वोट करे और बीजेपी को हटाए ममता ने भासपब अनिशानत साथती हुए कहा कि मैं सामप्रदाइक राजनीती नहीं क ख़बर प्यमाई सब्जादापा चीत के लिए समवधाता अजहर खान जुट चुके हैं अजहर जिस तरह से आज यूपी की राजनीती को धार देने के लिए ममता ने जी उत्रिये सपा की तरफ से और बीजेपी पर जुच जमकर हमला बोला क्या कहेंगे जी बिल्कुल शिखा जिस तरीके से अब उतर पंदेश विधान सबा चुनाओ में अब बंगाल की मुखमंद्री ममता वेनेर्जी की भी एंट्री होने जारी और आपको बता दे कल लगपक देर शाम ममता वेनेर्जी लगनौ के चौदी चौरसिंग एरपोर्ट पर जी बिल्कुल शिखा जी बता वेर्गनौ के चौदी चौदी लगनौ की ममता वेनेर्जी गए और जितने वी लोग उन में मारे गए उनको सरकारी नौक पार्टी को गयरा और इसके अलावा अकलेश यादव को भाई कहकर बुलाया और इस उतर पर्देश की जनता से ये अपील भी की कि इस बार समाजवादी पार्टी को फुल पहुमत से जिताए। अजर जिस तरह से समाजवाने पार्टी मम्ता वंयर्जी की साथ को भुनाने में लगी है तो क्या इसका सीधा असर इस बार के चुनाव में लेगा क्या मम्ता की अपील सब्सक्राइब की चाह ए वर्प चुनाव को देखते हुए और ममताब एनर्जी ने प्रेस कॉंफरेंस के दौरान ये भी कहा है कि पस्चिम में चुना होने वाले हैं, दो दिन बचे हैं, पस्चिम वाले फैसला कर दें, उसका प्रभाव आने वाले तो चड़नों में चुना होंगे, उसके भी पड़ेगा, तो कहीं न कहीं पस्चिमी उत्रपरदेश में अब दो दिन में चुना होने हैं, और उससे पहले ममताब एनर्जी के इस तरह का बयान कहीं न कहीं समाजवादी पार्टी को इससे फाइदा जरूर पहुचे हैं, और इसके अलावा पस्चिम बंगाल के जो लोग हैं चो उत्रपरदेश पर एनर्जी ने कहा कि उत्रपरदेश में पस्चिम बंगाल के काफी लोग रहते हैं, और उनसे भी साफ तौर से और तमाव समुदाएं से ये निवेदन किया ममतब एनर्जी ने कि इस बार समाजवादी पार्टी को बोड़ दिया जाए, जाए वो प्रहमार समाज हो, जाए वो अलतंक्यक समाज हो या तलीत हो या तमाम तरहें के जो भी समुदाएं उत्रपरदेश में हैं उनको साफ तौर से ये कहा कि सम मिलकर अखले शागव को बोड़ दें और भारी मतों से बिज़े बनाएं को कहीं ना करिसका समाजवादी जी ने साफ तोर से ये भी कहा कि जिस तरीके से गोवा में भी चुनाव है और हमारी पार्टी वहां चुनाव भी लड़ लगई लेकिन मैं वहां प्रशार के लिए नहीं पहुंची मैं उत्तरपरदेश प्रशार के लिए पहुंची हूँ और आपको बताते चलें बंगाल जिद्धान साबा चुनाव के दोरान अकले शादव ने एक पूरा समर्थन दिया था टीमसी को और इसके अलावा जयाबच्चन भी वहां पहुंची थी और इसके अलावा कई समाजवादी पार्टी कारेकरता भी पहुंचे थे पश्ची मंगाल उनकी और चुनावी कैंप अगली खबर की तरफ एक और उत्तरप्रदेश की योगी सरकार ब्रष्टचार पर कड़ा रुक करने का दावा कर रही है तो वहीं उनके कुछ अधिकारी ही ब्रष्टचार विरोधी अभियान को पलीता लगाते हुए नजर आ रही है जहां हर्दोई जुले में कोथामवा ब्लॉक के धरौली गाव में ब्रष्टचार का एक अजब निर्माड देखने को मिला जहां मुख्यमार्ग को जोड़ने वाली गाव के भीतर एकी इट के खड़ंजे को घटिया सामगरी से निर्माड किया जा रहा है तासीरे देख सक ये सरकार तो वहीं कुछ अधिकारी ही पलीता लगाते नजर आ रहा है सरकार की योजनाओं पे एक और उत्रप्रदेश की योगी सरकार ब्रष्टचार पर लगाम लगाने के पूरी कोशिश कर रही है तो वहीं उनके कुछ अधिकारी ब्रष्टचार करते डर नहीं रहे है हर्दोई जिले के कोथावा ब्लॉक की तस्वीरे हैं धरोली गाउक से ये ब्रश्चाचार का मामला सामने आया है जहां पे निर्मार देखने को मिल रहा है घटिया समगरी का उप्योग किया ज़ा रहा है इन निर्मार कारे में देख सकते हैं आप तस्वीरों में साफ तोर से पीली इट लगाई गई है घटिया समगरी का उप्योग किया ज़ा रहा है मुख्य मार्ग को जोडने वाले गाउं के बीतर की इट के खड़ंजे को घटिया समगरी से निर्मार किया ज़ा रहा है तो जहां अपराद मुक्त केंडी की बात कह रही है सरकार अपरादियों पर और साथी साथ व्रिष्टचारियों पर Zero Tolference की बात कर रही है सरकार तो वहीं अभी भी कुछ ऐसे ब्रश्ट अपरादी और ब्रश्ट अधिकारी है जिनके अंदर सरकार का कोई खौफ नजर नहीं आ रहा है इतने सफ्त एक्षन लेने के बावजूद भी कुछ अधिकारी इतने ब्रश्ट हैं जिन पर कोई डर्द नहीं है और धडले से ये ऐसे कारनामे कर रहे हैं प्रश्टचार में लिप्त पाए जा रहे हैं और सीधी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं हमारे संबदाता ने इस सीधी तस्वीर दिखाई है जहाँ पर घटिया समगरी का उपयोग किया जा रहा है निर्माड कार में और इस ख़बर पर हमा ऐसा ज़दबाचीत के लिए समबदाता दिरेन कुमार जोड़ चुके हैं क्या कुछ जानकारी है विरीन जिस तरह से घटिया समगरी का उपयोग किया जा रहा है और ये तस्वीरे भी निकल के सामने आईए क्या कहेंगे कि कब से ब्रश्टाचार चल रहा है जिले में सिखाची में प्राइम प्राइम टिवी हमेशा ब्रश्टाचार के खिलाफ अवियान चलाता रहा है और हर दो ी जिले में जबसे मैंने कमान सबालिय प्राइम टीवी की सबसे में लगातार जहां-जहां ब्रश्टाचार हुआ उनको में प्रकाशित भी कर रहा हूँ अभी कुछी महीनों पहले मैंने ब्रश्टाचार की भेट चड़ाता हमारा समधाई केंद्र और बरादगर उसकी प्रमुक्तर से ख़वर हमने दिखाई थी और इसकी अभी जाज कादेश भी किया था उसके बावजूद भी यहां ब्लाग इस तर तक जाके शिमर जाता उसके बाद में अभी ज़करीफ दस-पंदा जिन पहले निर्मार हुआ था निर्मार हुआ जो कि आपने देखा होगा उमने कुछ बीजूल भी टीवी स्कीन तर दिख रही तो उसमें 10% सीमेंट की मात्रा पाई जाएगी जी विरेंज इस तरह से घटिया सवान का उपयोग किया जाता है सडके बनाने में नालिया बनाने में और बारिश होते ही इनके असली रूप निकल के सामने आ जाता है सीरो टॉलरेंस की बात करती है सरकार उसके बार भी इन अधिकारियों में कोई डर नहीं है सरकार का अखिर वजह क्या है क्या सरकार एक्शन नहीं लेती है अधिकारियों पे या फिर इनको खौफ नहीं है सरकार का कि अम सबसे बड़िगार की बैठे हुए जो पैसा आता है केंदर सरकार से लेके लार पैसा जो पैसा आता है और और हो छोड़ेंटे बाकों में पैसा उसका बंद्र बाट होता है इसके कार उपर उस अधिकारी बैठे बिनकुल संग्यान नहीं लेते अगर केंदर सरकार की नीती और राज सरकार की नीती पर अगर अधिकारी सही से चलने लगे तो हमारे देश का विकास क्या हमारे चोटे जो गाव है उनका विकास भी ओडियब गाव बना देते हैं जरूर मगर ओडियब गाव बनाने के बावजूद भी आज तक ग्रामीर छे विरेन जब यह तस्वीरे सामने आई तो क्या इसकी शिकार की गई है क्या इसके कोई एक्षिन लिया गया है अभी तक जब यह देखा मैंने उसके बाजूद मैंने वीडियो साब को फोन लगाए जमारे को थाप लाग के वीडियो है पंकर सिंगी उन्हों ने मेरा फोन नहीं उठाया उसके बाद मैंने विलेड डिपलोपेंट और जो सिक्रेटी होते जो क्राम विकास दिकारी होते मैंने उनको फोन मिलाया तो उन्होंने सिर्फ यह अस्वासन दिया कि मैं दिखवाता हूँ और हाँ सबसे बड़ी बात यह है पीला एटा भी कुछ वहां पर रखा हुआता जब में पुना दुबारा 4 बज़े मेरे खबर कर लाइब होना में वहां पहुंचा तो एटा वहां से जो बिल्कुल बहुत बार शुक्रिया मैंसर जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए इस खबर पर मैंसर समधाता विरेन कुमार जुड़ते हर दो इसे तो ब्रश्टाचार की सीधी तस्वीरे आ रही है जहाँ पर शिकायत के बाद में कोई एक्शन नहीं लिया ज का मगरी है वो घटना सल से गायब जरूर हो जा रही है चार बजे की चार बड़ी खबरों में फिलहा लिता ही तवाम खबरों के लिए देखते रहे है प्राइम टीवी